हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो लेक्चर में। और देखिए इस वीडियो लेक्चर में हम इस क्वेश्चन को हम सोल्व करेंगे। और देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एक समान 30 सेंटीमीटर लंबी छड़, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक यूनिफॉर्म रोड है और उसकी लेंथ कितनी है, 30 सेंटीमीटर है। और देखिए एक नियत बिंदु से, फिक्स्ड पॉइंट से दो रस्सियों द्वारा लटकाई गई है और रस्सियां देखिए उसके सिरों पर बंधी हुई है। तो देखिए यहाँ पर एक रोड इस तरह से है छड़, और इस छड़ को रस्सियों के द्वारा यहाँ ए और बी पर रस्सियां बांधी गई है और रस्सियों के द्वारा एक फिक्स्ड पॉइंट हम सी ले लेते हैं, उस पॉइंट सी पर इस तरह से लटका दिया जाता है। तो एक छड़ ए बी को इस तरह से रस्सियों ए सी और बी सी के द्वारा इस तरह से लटकाया जाता है। और ऐसी कंडीशन में यहाँ पर देखिए इक्विलिब्रियम कंडीशन में, साम्य अवस्था की स्थिति में छड़ क्या करती है, देखिए ऊर्ध्वाधर से थीटा एंगल बनाती है। तो ये जो छड़ है ये वर्टिकल लाइन और ये छड़ है, और ये एंगल कितना दे दिया है देखिए थीटा। अगर थीटा एंगल बनाती है तो हमें प्रूफ करना है 25 साइन थीटा इक्वल 24। तो देखिए यहाँ पर ये बात हमें बताना है, ठीक है। तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं और यहाँ पर एक परफेक्ट डायग्राम हम बना लेते हैं, क्लियर। तो देखिए यहाँ पर एक परफेक्ट डायग्राम हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बनाएंगे रोड, छड़। तो देखिए छड़ क्या है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम एक छड़ बना लेते हैं। देखिए ये एक छड़ है इस तरह से, इस छड़ को रस्सियों की सहायता से, तो देखिए दो रस्सियां भी हम ले लेते हैं और यहाँ पर देखिए इस तरह से ए बी क्या है, ए बी एक छड़ है, रोड है, और इस छड़ को, और ये यूनिफॉर्म है, एक समान है, तो इसका point of gravity mid point होगा, मध्य बिंदु होगा, है ना। तो यहाँ पर देखिए ए बी एक छड़ है और यहाँ पर देखिए यहाँ रस्सियाँ क्या है, एक तो रस्सी है यहाँ पर ए सी और एक रस्सी है बी सी। इन दो रस्सियों के द्वारा इस छड़ को इस तरह से लटकाया गया है, ठीक है। अब हमें यहाँ पर एक बात और दी गई है, देखिए यहाँ पर एक बात हमें ये दे रखी है कि ये जो छड़ है साम्य अवस्था में ऊर्ध्वाधर से कितना एंगल बनाती है, थीटा एंगल बनाती है। रोड क्या करती है देखिए वर्टिकल लाइन से थीटा एंगल बनाती है। तो यहाँ पर देखिए हम थीटा एंगल ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक वर्टिकल लाइन हम बनाएंगे ऊर्ध्वाधर रेखा, तो ये एक ऊर्ध्वाधर रेखा है इस तरह से, और इस ऊर्ध्वाधर रेखा के साथ ये जो छड़ है ये किस एंगल पर है, यह थीटा एंगल पर है। तो यहाँ पर ये जो एंगल है देखिए ये हमें थीटा दे रखा है।
ठीक है, ये हो गई छड़ और ये हो गई वर्टिकल लाइन। तो छड़ इस वर्टिकल लाइन से किस एंगल पर है, थीटा एंगल पे है। और यहाँ पर देखिए आगे हम बढ़े, यहाँ पर देखिए एक समान 30 सेंटीमीटर लंबी छड़, लेंथ ऑफ रोड, इस छड़ की लंबाई कितनी दे रखी है, 30। तो ये तो देखिए यहाँ पर ये एक वर्टिकल लाइन है और देखिए वर्टिकल लाइन भी हम यहाँ पर बना लेंगे। यहाँ पर देखिए पहले तो हम यहाँ पर बात करेंगे देखिए इसके वेट की। तो यहाँ पर देखिए इस लाइन को हम बनाने से पहले थीटा भी हम बना लेंगे, लाइन भी हम बना लेंगे, लेकिन सबसे पहले हम फोर्स की बात करेंगे। देखिए कि यहाँ पर कौन कौन से बल क्रियाशील हैं। तो देखिए यहाँ एक बल इस तरफ होगा तनाव के रूप में और एक बल इस तरह से होगा तनाव के रूप में। तो यहाँ पर देखिए इस रस्सी सी बी में एक तनाव होगा T1 और इधर ए सी में एक तनाव होगा T2। दो रस्सियां हैं, दोनों में तनाव अलग अलग होगा। और यहाँ पर देखिए ये जो छड़ ए बी है इसका कहीं ना कहीं भार क्रियाशील होगा और इसका जो भार है, वेट है, वो कहाँ क्रियाशील होगा, इसके मध्य बिंदु पर, क्योंकि छड़ यहाँ पर एक समान है। इस बात पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा, यूनिफॉर्म रोड, एक समान छड़। चलिए यहाँ पर हम मिड पॉइंट मान लेते हैं, ये इसका मिड पॉइंट है, कहीं ना कहीं इसका मिड पॉइंट है, मान लीजिए ये मिड पॉइंट है। अब यहाँ पर W कहाँ होगा, देखिए W यहाँ नीचे की ओर होगा, इस छड़ का भार नीचे होगा और यहाँ पर ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, साम्यावस्था में है और तीन ही बल क्रियाशील है। दो तो हो गई टेंशन, इस डोरी में तनाव, इस डोरी में तनाव और तीसरा इस छड़ का भार है ना, वजन जो भी वेट है। तो यहाँ पर देखिए साम्यावस्था की स्थिति में तीनों बल एक ही बिंदु पर मिलेंगे। जब T1 और T2 बिंदु C पर मिलता है तो W वाला बल भी यहीं से गुजरेगा, यहीं से पास होगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हम एक W भार की क्रिया रेखा यहाँ पर बनाएंगे इस तरह से। तो यहाँ ये पॉइंट G है, तो यहाँ नीचे W होगा इस छड़ का भार, तो देखिए वो भी यहीं से गुजरेगा। ये बात आपको ध्यान रखना है। तो आपको W वाला फोर्स भी इस तरह से लेना पड़ेगा, वो भी यहीं से पास होगा। ऐसा नहीं कि आप W इस तरफ ले लो, अगर आपने W इस तरफ ले लिया यहाँ गड़ यहाँ गड़बड़ हो जाएगा मामला, है ना, है ना, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो W को आपको बिल्कुल कहाँ से गुजारना है, देखिए देखिए अभी बनाया था, दोबारा बना देता हूँ, ये लीजिए W आपको यहीं से गुजारना पड़ेगा पॉइंट C से। और ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर तीनों बल एक ही बिंदु पर मिलेंगे, है ना, थ्योरम है। एक बॉडी पर तीन बल क्रियाशील होते हैं और बॉडी इक्विलिब्रियम में होती है तो वहाँ तीनों बल एक ही बिंदु पर मिलते हैं। T1 T2 C पर मिल रहा है तो तीसरा बल W भी यहीं पे मिलेगा। और देखें यहाँ पर इसकी जो लंबाई है वो कितनी दे रखी है, यहाँ से यहाँ तक थर्टी है, है ना, तीस लंबाई की छड़ है। तो ये।
15 ये हो जाएगी, 15 ये हो जाएगी, क्योंकि ये पॉइंट ऑफ ग्रेविटी है। छड़ का भार मध्य बिंदु पर लगता है। और यहाँ पर देखिए हमेशा भार वर्टिकल लाइन के अलोंग होता है नीचे की ओर, है ना, वर्टिकली डाउनवर्ड। तो ये ऊर्ध्वाधर रेखा है, ऊर्ध्वाधर रेखा की दिशा में नीचे की ओर होता है। और यहाँ पर ये एंगल हमें थीटा दे रखा है। और देखिए यहाँ पर आगे हम बढ़े और देखिए रस्सियों की लंबाई कितनी है, 18 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर देखिए ये 18 सेंटीमीटर और ये 24 सेंटीमीटर, ये बन गया देखिए डायग्राम। तो यहाँ पर देखिए कुछ बातें हम लिखेंगे, लिखिए आप। और देखिए यहाँ पर दो रस्सियाँ हैं, रस्सियाँ बता देते हैं, एक रस्सी ए सी है, दूसरी बी सी है। माना पहले हम छड़ की बात कर लेते हैं, ए बी क्या है, छड़ है। माना ए बी एक छड़ है जिसे डोरियों बी सी तथा ए सी, एक डोरी तो है देखिए बी सी तथा ए सी द्वारा चित्रानुसार लटकाया गया है। और देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न के अनुसार, यहाँ क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पर देखिए ए से बी की लेंथ कितनी दे दी है, देखिए 30, और यहाँ पर देखिए बी से सी की लेंथ कितनी है 18, और ए से सी की लेंथ कितनी है 24। अब यहाँ पर देखिए आगे हम बढ़े तो यहाँ पर देखिए हमें निकालना क्या है, यहाँ पर हमें एक रिलेशन निकालना है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें यहाँ पर ये रिलेशन प्रूफ करके दिखाना है 25 साइन थीटा इक्वल 24। तो ये हम किस तरह से निकालें, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन फोर्स हैं, एक टी वन है, एक टी टू है, एक डब्ल्यू है। और देखिए यहाँ पर तो देखिए ये जो ट्राइंगल ए बी सी है, तो यहाँ पर देखिए ए बी सी जो भी साइड है इस ट्राइंगल की सभी की लेंथ हमें पता है। इस त्रिभुज की सभी भुजाएं हमें यहाँ पर दे दी गई है। यहाँ से यहाँ तक की 30 है, यहाँ से यहाँ तक की 24 और यहाँ से यहाँ तक की 18, और ये एंगल भी हमें दे रखा है। तो देखिए ये जो डायग्राम बन रहा है यहाँ पर, ये m-n theorem.
टू ट्रिग्नोमेट्रिकल थ्योरम मैंने आपको बताई थी, m-n theorem यहाँ पर अप्लाई करेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए सब कुछ हमें पता है, हालांकि ये वाला एंगल हमें पता नहीं है, लेकिन m-n theorem देखिए दो तरह से अप्लाई की जा सकती है। आपको ये वाले एंगल पता होना चाहिए या फिर ये वाले एंगल पता होना चाहिए। तो यहाँ तो ये वाले एंगल हमें पता नहीं है, तो देखिए यहाँ पर हम दूसरा जो स्टेटमेंट है वो हम अप्लाई यहाँ पर कर देंगे। तो देखिए m-n theorem से ये क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर बहुत आसान सा क्वेश्चन है और देखिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है, कई बार देखिए यूनिवर्सिटी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो लिखें आप, साम्यावस्था में निकाय पर निम्न बल क्रियाशील है। तो देखिए कौन कौन से बल यहाँ पर क्रियाशील हैं, कौन कौन से फोर्स यहाँ पर एक्टिव है। सबसे पहला जो फोर्स है देखिए वो टेंशन की फॉर्म में है, है ना, तनाव। सबसे पहले हम बात करेंगे डोरी बीसी, तनाव T1, और दूसरा है देखिए दूसरी डोरी क्या है, AC, और उस AC में जो तनाव है वो कितना है, T2 है। और यहाँ पर देखिए जो ये डायग्राम हम बनाते हैं वो बिल्कुल देखिए अकॉर्डिंग टू रूल, नियमों के आधार पर हम बनाते हैं। और यहाँ पर देखिए ये W की जो लाइन ऑफ एक्शन है वो C से क्यों पास हो रही है, क्योंकि दोनों बल T1 T2 C पर मिल रहे हैं, तो तीसरा भी यहाँ पर देखिए C पर ही मिलेगा। अगर आपने W की क्रिया रेखा को इधर उधर ले लिया तो डायग्राम गलत हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर देखिए डोरी AC में तनाव क्या है, T2 है, और यहाँ पर छड़ का जो भार है, छड़ AB का भार W। तो देखिए इनकी डायरेक्शन की हम बात करेंगे। T1 किसके अलोंग होगा, BC के अलोंग, लिखे अलोंग BC, BC के अनुदिश। और ये जो T2 है ये क्या होगा, देखिए AC की तरफ, AC के अनुदिश, अलोंग AC। और यहाँ पर देखिए जो W है तो वेट तो हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड, है ना, ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर। अब देखिए साम्यावस्था के कारण तीनों बिंदु C पर मिलेंगे, है ना। तो इसी नियम के आधार पर तो देखिए डायग्राम कंप्लीट हुआ है। तो लिखें साम्यावस्था के कारण तीनों बल एक ही बिंदु, और एक ही बिंदु कौन सा है, वो C पर मिलेंगे।
तो तीनों बल कहाँ पर मिलेंगे? देखिए तीनों बलों की जो क्रिया रेखाएं हैं, लाइन ऑफ एक्शन, वो एक ही पॉइंट पे मिलेगी, है ना। या फिर तीनों पैरेलल होते हैं, लेकिन क्या करें, दो पैरेलल नहीं है, T one T two parallel नहीं है तो तीसरा तो फिर कहीं ना कहीं तीनों एक जगह मिलेंगे। T one T two parallel नहीं है तो वो तो एक पॉइंट पे मिलेंगे। यहाँ coplanar forces की बात की जाती है, समतलीय बलों की, तो टी वन टी टू यहाँ पर समांतर नहीं है तो एक पॉइंट सी पे मिलेंगे। जब टी वन टी टू एक पॉइंट पे मिल गए तो फिर डब्ल्यू भी वहीं मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए इस तरह का डायग्राम जब आपको मिलता है तो वहां पर देखिए आप m-n theorem का यूज कीजिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए हमें ये ट्राइंगल की तीनों साइड हमें पता है, ये थर्टी ट्वेंटी फोर एटीन, तो ये सब हमें पता है। तो त्रिभुज की तीनों भुजाएं पता हो, और देखिए ये वाला एंगल भी दिया है, ये W जो है इस वर्टिकल लाइन से कितने एंगल पर है, थीटा एंगल पर है, है ना। ये छड़ क्या है, ऊर्ध्वाधर से थीटा एंगल पे, ये तो छड़ है और ये ऊर्ध्वाधर रेखा है, थीटा एंगल पे, ये भी हमें दे रखा है। तो यहाँ पर हम m-n theorem का हम यूज करेंगे। तो देखिए m-n theorem से इजीली ये रिजल्ट हमें मिल जाएगा। तो ट्राइंगल कौन सा है, देखिए A B C, triangle A B C में m-n theorem से, तो देखिए m-n theorem क्या कहती है, देखिए यहाँ पर m plus n cot theta, m की वैल्यू कितनी है, m plus n cot theta. अब यहाँ पर देखिए ये वर्टी एंगल हम लेंगे, शीर्ष कोण, इनका हम यूज करेंगे, ठीक है। ये वाला एंगल क्या होगा, देखिए 15 कोट बी और माइनस फिफ्टीन कोट ए, है ना। स्टेटमेंट आपको पता होना चाहिए। तो क्या हो जाएगा देखिए 15 cot A minus fifteen cot B, है ना। इस तरह का एक रिजल्ट हमने देखा था। देखिए मैं आपको थोड़ा फास्टली बता देता हूँ। ये एम है, ये एन है, ये थीटा है, और ये सी पॉइंट है, ये ए है और ये बी है। तो यहाँ पर देखिए m-n theorem क्या कहती है, देखिए m plus n cot theta क्या होता है, देखिए ये वाला रेशियो हम लेंगे एन और इधर वाला क्या हो जाएगा कोट बी, इधर वाला वर्टी एंगल, ठीक है, और माइनस फिर बाद में हम क्या लेंगे एम और एम के साथ उधर वाला लेंगे कोट ए, एक तो ये होता है, ठीक है, और यही हमने यहाँ पर यूज किया है। और देखिए अगर ये वाले एंगल आपको मिल जाए अल्फा बीटा, तो देखिए एम प्लस एन लेफ्ट में तो बिल्कुल सेम है, एम के साथ ये एंगल लेंगे एम कोट अल्फा, फिर माइनस करके एन के साथ ये एंगल लेंगे एन कोट बीटा, ये होती है देखिए m-n theorem. हम तो ये वाला यूज कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए इसको तो मैं मिटा देता हूँ।
तो यहाँ पर देखिए इधर से हम शुरुआत करेंगे, जो सेकंड स्टेटमेंट है, देखिए 15 cot B minus 15 cot A, तो ये हमने लिख लिया है। और यहाँ पर देखिए इसको हम सोल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये कितना हो जाएगा, 13 cot theta equal 15 cot A minus 15 cot B। इसको और हम सोल्व कर सकते हैं, देखिए 15 से डिवाइड कर दीजिए और देखिए जो रिजल्ट हमें चाहिए वो चाहिए देखिए साइन थीटा की फॉर्म में। रिजल्ट किस में चाहिए हमें, साइन थीटा की फॉर्म में हमें चाहिए, लेकिन रिजल्ट हमें मिला है कोट ए कोट बी की फॉर्म में। यहाँ पर ए और बी जो है वो अननोन है, तो यहाँ पर देखिए हम इस कोट ए कोट बी की वैल्यू हम कैसे निकालें, तो डायग्राम से ही हमें निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए अगर हम कोट ए कोट बी की वैल्यू निकालें तो कैसे निकालें, तो देखिए एक तरीका तो ये है कि आप इसमें कोसाइन फॉर्मूले का यूज करें। कोसाइन फॉर्मूले का जब यूज करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, देखिए जब त्रिभुज की तीनों भुजाएं हमें दी जाए तो वहां पर देखिए कोसाइन फॉर्मूले से हम उसका कोई सा भी इंटीरियर एंगल हम निकाल सकते हैं, आंतरिक कोण। तो यहाँ पर देखिए इसको निकालने के लिए देखिए यहाँ पर हम कोस ए कैसे निकालेंगे, देखिए कोस ए निकालने के लिए यहाँ पर देखिए इधर 24 का स्क्वायर, इधर वाली साइड क्या है देखिए 30 का स्क्वायर, और माइनस सामने वाली साइड क्या है देखिए 18 का square upon two into twenty four into thirty. तो जो भी कोसाइन फॉर्मूले से हम देखिए कोस ए हम निकाल सकते हैं। जब हमें कोस ए यहाँ पर मिल जाएगा तो फिर कोस ए की हेल्प से हम कोट ए भी निकाल सकते हैं, है ना। लेकिन देखिए यहाँ पर ये जो साइड हमें दे रखी है वो देखिए एक स्पेशल साइड हमें दे रखी है। यहाँ पर अगर हम इन तीनों साइड को अगर हम देखें तो ये क्या है देखिए पाइथागोरस थ्योरम को फॉलो करती है। 18, 24 और 30। आप 18 का स्क्वायर कीजिए, 24 का स्क्वायर कीजिए, दोनों को आपस में ऐड करोगे तो 30 का स्क्वायर आ जाएगा। ये वाली भुजा क्या है यहाँ पर 30 है, ए से बी की लंबाई कितनी है 30 है, तो 30 का वर्ग 18 और 24 के वर्ग के योग के बराबर होता है। ये पाइथागोरियन नंबर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये एक समकोण त्रिभुज हो जाएगा और समकोण त्रिभुज हो जाएगा तो सीधे हम हम कोट ए की वैल्यू भी निकाल लेंगे और कोट बी की वैल्यू भी निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये एक स्पेशल ट्राइंगल है, ये जो इसकी साइड है वो देखिए यहाँ पर पाइथागोरियन नंबर्स की फॉर्म में है। इन भुजाओं की लंबाई क्या है देखिए पाइथागोरियन नंबर्स की फॉर्म में। तो यहाँ पर देखिए ये बात आपको ध्यान रखनी है, अदरवाइज देखिए मैंने दूसरा आपको अल्टरनेट ऑप्शन बता दिया, कोसाइन फॉर्मूला भी आप यूज कर सकते हैं, है ना। कभी कभी देखिए कोई क्वेश्चन हम सोल्व करते हैं, अचानक हमारे माइंड में नहीं आया कि यहाँ पर 18 का स्क्वायर प्लस 24 का स्क्वायर इक्वल 30 का स्क्वायर ऐसा होता है। अगर ये आपके माइंड में नहीं आए तो कोसाइन फॉर्मूला भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। लेकिन देखिए कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन है, है ना, इस तरह के, तो ये एक स्पेशल ट्राइंगल है, ये आप ध्यान रखें, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एटीन स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर इक्वल क्या होता है, देखिए थर्टी का स्क्वायर। कॉमन सी बात है, है ना, कैलकुलेट करके देख लीजिए, इक्वल ही है। अब यहाँ पर देखिए ये एटीन कौन सी साइड है, देखिए ये है बीसी, बीसी स्क्वायर है ना, बीसी स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर कौन सी है, देखिए एसी, और थर्टी क्या है यहाँ पर ए बी, ठीक है। तो ये हो गया देखिए ए बी स्क्वायर। और देखिए किसी त्रिभुज की दो भुजाओं के वर्गों का योग तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर होता है तो वो समकोण त्रिभुज होता है, राइट ट्रायंगल। क्या कहेंगे, therefore A B C is a right triangle. क्या है, समकोण त्रिभुज है। तो यहाँ पर देखिए ए बी सी क्या हो गया, देखिए राइट ट्रायंगल हो गया, समकोण त्रिभुज हो गया। तो सीधे हम क्या निकालेंगे, कोट ए। अब देखिए यहाँ पर ये समकोण त्रिभुज है और यहाँ पर कौन सा एंगल देखिए राइट एंगल है, ये भी तो हमें देखना है, कौन सा इंटीरियर एंगल 90 का होगा। समकोण त्रिभुज में एक कोण 90 का होता है, देखते हैं कौन सा है। तो यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी साइड कौन सी है, 30। ये सबसे बड़ी भुजा कौन सी है, ए बी। जो सबसे बड़ी साइड होती है किसी समकोण त्रिभुज में राइट एंगल में, उसी के सामने का एंगल होता है 90। तो ये 90 है। चलिए बना लीजिए इसे, कितना है ये 90 डिग्री, क्योंकि ये हाइपोटेनियस हो जाएगा, सबसे बड़ी साइड हाइपोटेनियस होती है, कर्ण, कर्ण के सामने क्या होता है 90 एंगल। चलिए तो यहाँ पर ये एक समकोण त्रिभुज है। अब यहाँ पर हम क्या निकालेंगे, देखिए कोट ए, कोट ए, तो ये इस कोण के सामने ये लंब हो जाएगा, है ना, तो ये हो जाएगा देखिए बीसी। वैसे भी कोट होता क्या है, देखिए टेन थीटा तो होता है लंब बटा आधार, है ना, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये जस्ट उल्टा हो जाएगा, तो आधार बटा लंब। तो आधार क्या है, देखिए बेस अगर हम देखें तो ये ए की अगर हम बात करें तो ए के लिए इस एंगल के लिए ये तो हो जाएगा लंब, परपेंडिकुलर बेस हो जाएगा देखिए ए बी, तो ये लीजिए बेस, और यहाँ पर देखिए आधार बटा लंब और परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पर ए के सामने ये हो जाएगा बी सी, और इसकी जो वैल्यू है हम निकाल लेते हैं। ए से बी की लेंथ कितनी है देखिए, और बी से जो सी की लेंथ है वो दे रखी है हमें 18। तो यहाँ पर देखिए 6 से हम कैंसिल कर देते हैं 5 टाइम और 3 टाइम, ठीक है, ये हमने निकाल लिया है। और देखिए अब हम बात करेंगे किसकी, कोट बी की। चलिए कोट बी भी हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ भी देखिए आधार बटा लंब, तो आधार क्या है यहाँ पर बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो बेस क्या हो जाएगा, ये एंगल है तो वो सामने वाला परपेंडिकुलर लेना पड़ेगा, बहुत छोटी सी बात है। तो देखिए बेस, बेस तो हमें यहाँ लेना पड़ेगा बी सी। और देखिए यहाँ भी देखिए थोड़ा सा हमने मिस्टेक तो नहीं कर दिया। यहाँ पर देखिए कोट ए जब हमने निकाला था तो यहाँ पर देखिए बी सी तो हो जाएगा परपेंडिकुलर और ये तो देखिए हाइपोटेनियस है, तो यहाँ ए सी आएगा देखिए, है ना। कोट ए में जब हम निकालेंगे तो बेस हो जाएगा ए सी आधार। और चलिए यहाँ पर भी हम करेक्शन कर लेते हैं ए सी, ठीक है। ये थोड़ी सी यहाँ माइनर मिस्टेक हो गई, देखिए ये लीजिए। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल क्लियर है, लंब बटा आधार, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ए सी और सामने वाली साइड हो जाएगी बी सी। तो ये तो देखिए ए सी अपॉन बी सी और ए से सी की जो लेंथ है देखिए वो ट्वेंटी फोर है। यहाँ थोड़ा सा आप करेक्शन कर लीजिए। और यहाँ पर देखिए फाइनल जो रिजल्ट मिलेगा ये फोर टाइम और ये थ्री टाइम। चलिए अब हम कोट बी की बात कर लें तो कोट बी क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए कोट बी हो जाएगा यहाँ पर एक ये side B C upon A C. तो देखिए बी सी अपॉन ए सी और बी से सी की जो लेंथ है, बी से सी की लेंथ यहाँ पर कितनी है एटीन, तो यहाँ तो आ जाएगा देखिए एटीन। और ए से जो सी की लेंथ है, देखिए बार बार क्या है कि पेज इधर उधर करते हैं तो थोड़ा सा गलती होने के चांसेस हो जाते हैं, है ना, इसलिए बहुत ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पर स्क्रीन पर। तो यहाँ देखिए अब हम किसकी बात कर रहे थे, देखिए बी सी तो है एटीन और ए सी कितना है ट्वेंटी फोर। ओके ये लीजिए थ्री टाइम फोर टाइम। तो इस तरह से देखिए हमें यहाँ पर कोट ए मिल गया है और कोट बी मिल गया है। और देखिए कोट ए कोट बी की वैल्यूज को कहाँ पुट करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट। तो लिखें आप कोट ए तथा कोट बी के मानों को कहाँ रखेंगे, समीकरण एक में, इक्वेशन फर्स्ट में। चलो रख देते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो वैल्यूज हमने फाइंड की है कोट ए कोट बी, ये वैल्यूज हम यहाँ पर पुट करेंगे। तो देखिए two cot theta, two cot theta equal क्या मिलेगा, cot A minus cot B, four by three और three by four, four by three and three by four. और यहाँ पर देखिए आगे हम कैलकुलेशन करें, टू कोट थीटा इक्वल ये हो जाएगा देखिए sixteen minus nine upon twelve.
और इसको अगर हम सोल्व करें तो ये हो जाएगा देखिए सेवन अपॉन ट्वेल्व। तो फाइनल रिजल्ट हमें मिलेगा देखिए cot theta equal seven upon twenty four. और यहाँ पर देखिए कोट थीटा हमें मिल जाएगा, हमें निकालना तो साइन थीटा है, तो साइन थीटा निकालना है तो वो भी हम निकाल देंगे। अब वो कैसे निकालें देखिए, <laughs> बहुत आसान सा प्रोसेस है। यहीं पर हम एक छोटा सा ट्राइंगल हम बना लेंगे इस तरह, ठीक है। तो ये देखिए, ये सपोज कीजिए ये थीटा है और यहाँ पर कोट थीटा, कोट होता क्या है देखिए, ये कोट थीटा यहाँ पर देखिए, ये क्लियर लिख देता हूँ क्या है कोट थीटा, ये लीजिए। तो यहाँ पर देखिए कोट थीटा क्या होता है, लंब बटा आधार टेन और उसका उल्टा कर देंगे हम, आधार बटा लंब, यानी बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो बेस कितना है देखिए सेवन और ये है देखिए परपेंडिकुलर। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमें कोट थीटा से इस ट्राइंगल की दो साइड हमें मिल गई। अब यहाँ पर देखिए हमें तो ये चाहिए हाइपोटेनियस, तो यहाँ क्या करेंगे देखिए ट्वेंटी फोर का स्क्वायर कितना होता है देखिए फाइव सेवेंटी सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ओके, अब यहाँ पर सेवन का स्क्वायर कितना होता है देखिए फोर्टी नाइन, तो ये हो जाएगा देखिए फाइव और यहाँ हो जाएगा टू, और ये लीजिए। तो ये देखिए ये साइड हमें मिल जाएगी इसका रूट यानी ट्वेंटी फाइव। चलिए तो यहाँ पर देखिए cot theta seven upon twenty four है, तो साइन थीटा कितना होगा, टेंथ क्लास में ऐसे प्रश्न आते थे, है ना, बहुत आसान सा प्रोसेस है। तो कोट थीटा ये है तो फिर साइन थीटा कितना हो जाएगा, ये लीजिए परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, और इसी से हमें मिला है twenty five sine theta equal twenty four. तो देखिए इस तरह का रिजल्ट हमें मिला है और देखिए यही रिजल्ट हमें यहाँ पर बताना था। देखिए बहुत आसानी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पर प्रूफ हो जाता है। हमने यहाँ पर m-n theorem का यूज किया, m-n theorem का यूज करने से ये रिलेशन मिला और उसके बाद तो देखिए एक राइट ट्राइंगल की प्रॉपर्टीज हमने यूज की। समकोण त्रिभुज में कैसे हम कोट थीटा साइन थीटा निकालते हैं ये निकाले और यहाँ पर पुट किए, सोल्व किया, रिजल्ट सामने है। तो देखिए स्टूडेंट्स इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Thank you so much.